मस्ते, कैसे हैं आप सब लोग, ब्यूड़फॉल सक्सस्टोरी लेकर क्या है हूँ, यह जो सक्सस्टोरी है वो है लव वाइबरेशन की सक्सस्टोरी सामने वाले इंसान के साथ में इनके बहुत जादा इशूज बढ़ गए थे और इशूज इतने जादा बढ़ चुके थे कि एक टाइम के बाद इनको लगा कि सब कुछ खतम कर देना ही बहतर है और उसी बीच में भगवान ने इनको मौका दिया, माइंड में डाला और सामने से आ गई लव वाइबरेशन की बातें और इन्होंने उसको फॉलो किया और इनके पास में जो रिजल्ट आए हैं उन्होंने पूरी की पूरी कहानी को पलट करके रख दिया है तो चलिए हम देख लेते हैं कि क्या है सक्सेस्टोरी अच्छा इन्होंने नाम शेर करने के लिए मना किय इन्होंने कहा है मैं एक बहुत बड़ी कंपनी में जौब चाहती थी और मैंने उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी की थी और मुझे वहाँ पर जौब भी लग गई मैं अपना नाम इस कहानी में शेर नहीं करना चाहती हूँ मैंने देखा है बहुत सारे लोग नाम शेर करते हैं और बहुत सारे लोग नाम शेर नहीं करते हैं तो मैं उन में से हूँ जो मैं अपना नाम शेर नहीं करना चाहती हूँ पर मैं ये जरूर बताना चाहूंगी कि मैं बजाज में काम करना चाहती थी और मैंने उस कंपनी में बहुत महनत से बहुत पॉजिटिव माइंड से लॉज आफ अट्राक्शन तो मुझे आपके विडियों के थूपता चला लेकिन मैंने पॉजिटिव माइंड को रखते हुए और जो चीज़ें आप अभी बताते हो वही सारी चीज़ों को जाने अंजाने में फॉलो करते हुए अपनी ड्रीम कंपनी में जॉब पाली लेकिन वहाँ पर जो मेरी सीनियर थी वो एक लेडी थी और उनको मेरे से पहले दिन से ही बहुत ज़ादा प्रॉब्लम थी वो हर चीज़ में मेरी कमे निकालती और उनको कभी भी मेरा कोई काम भी अच्छा नहीं लगता मैं बहुत हार्ड वर्क करती हूँ पूरी महनत से काम करती हूँ मैं अपने काम के प्रती बहुत ज़ादा इमानदार हूँ मैं अपने काम को पूरा करने की कोशिश करती हूँ और कई बार बिना सोचे समझे मैं वो काम भी कर जाती हूँ जो काम मेरे काम में तो काम आते हैं लेकिन वो मेरे काम नहीं होते जैसे अपने कुलीक्स के हेल्प करना जैसे कुछ एक्स्ट्रा काम कर देना तो मैं बस ये बताना चाहती हूँ कि मैं अपने काम से, अपने ओफिस से, अपनी कमपनी से बहुत प्यार करती हूँ लेकिन मेरी सीनियर का इस तरीके का behavior मुझे बहुत ज़ादा hurt करता था मैंने हर चीज ट्राइ की, अच्छा काम करके ट्राइ किया उनसे हस बोल करके ट्राइ किया, उनके लिए अच्छी चीजे ले जा करके ट्राइ किया उनके birthday पर एक अच्छा सा present दे करके ट्राइ किया उनके लिए उनकी ही birthday party, उनकी celebration के लिए जो party थी वो मैंने organize की थी और उसके बाद भी मैं उनके दिल में कोई जगा नहीं बना पाई काम से खुश हो करके, positive हो करके मैंने सब कुछ ट्राइ किया लेकिन मैं उनके मन में कभी भी अपने लिए सही सी जगा नहीं बना पाई एक time के बाद तो ऐसा भी time आ गया कि मैं रोज office में जाते समय अब डरने लगी क्योंकि वो मुझे हमेशा ही बेज़द करती और हमेशा ही मेरे बारे में सिर्फ और सिर्फ negative बाते बोलती मेरे repeat पीछे भी वो लोगों को negative बाते बोलती मेरे काम से वो कभी भी खुश नहीं होती सिर्फ और सिर्फ उनको मुझे में बुराई ही दिखाई देती थी और ये चीज़ की वज़े से अब मुझे ऐसा लगने लगा कि ये job छोड़ करके मुझे चले ही जाना चाहिए मुझे company पसंद है मैं यहां काम करना चाहती हूँ लेकिन मैं जिनके अंडर काम करती हूँ उनको मुझसे बहुत जादा problem है और मैं यही सोच रही थी इतने महीने मेरे इतने pain में निकले थे कि मैं आपको बता नहीं सकती और ये pain दिन बढ़ता ही जा रहा था अब मेरी घबराहट एकदम टॉप पर पहुँच चुकी थी अब मुझे लोगों ने भी कहना शुरू कर दिया था इतनी insult अगर हमारी हो तो हम तुरंत ही चले जाएं और बस वो time भी आने ही वाला था जब मुझे अपनी ही senior के मुँझ से ये सुनने को मिला कि मैं चाहूं तो आज के आज तुम्हें यहां से निकालने के लिए भी कुछ कर सकती हूँ और वो भी मेरे ही हाथ में है और इस चीज ने अचानक मेरे दिल पर इतनी ज़ादा चोट की मैं जब रस्ते में आ रही थी तो मैं YouTube देखते हुए आ रही थी और मेरा मन बहुत रो रहा था अचानक लव वाइब्रेशन का आपका ही विडियो मेरे लिस्ट में आ गया और मैंने बस उसको ऐसे ही ओन कर दिया मेरे मन में आया कि मुझे यह करना है और उसी रात मैं घर पहुँच करके अपनी सीनियर को लव वाइब्रेशन भेजने लेगी मैं अब यह सोच चुकी थी कि अगले महीने से मैं यहां काम नहीं करूँगी लेकिन जब तक मैं यहां काम कर रही हूँ मैं अपनी सीनियर को लव वाइब्रेशन ज़रूर भेजूँगी मैंने 10-12 दिन ही किया है कभी भी तुम्हारे काम को अप्रीशियेट नहीं किया है तुमने बहुत ज़ादा ट्राय किया है और मन की बात पहुँच गई और उन्होंने सामने से आ करके मुझे सौरी बोला ये लव वाइबरेशन के तीन चार दिन अपने आपी छूट जाने के बाद अचानक हुआ मैं हैरान रह गई कि जिन्होंने मुझे इतना परेशान किया था इतने महीनों तक मुझे इतना दुखी किया था मुझे एक दिन भी चैन से बैटने नहीं दिया था आज वही मेरे सामने सौरी बोल रही है हाँ लव वाइबरेशन अच्छे से काम करता है मैंने कोई उम्मीद नहीं की थी मैंने बस यही सोचा था कि मैं यह करती रहूंगी और उसके बाद में जौब छोड़ दूँगी मेरी कोई उम्मीद पर भी लॉव अफ अट्राक्शन और आपके लव वाइबरेशन ने काम कर ही दिया लॉव अफ अट्राक्शन को मैं बहुत मानती हूं और हूश में काम करता है मैं अब यहाँ पर कंटिनिव काम करने वाली हूं हूँ THANK YOU UNIVERS कैंक वर थेंक गउड थेंक होड़ ओके आत यह जो इनकी जौब है यह उसे नहीं छोड़ रहे हैं यह उसे कंटिनिव करेंके किसे मेहनत से को इंसान अपनी dream company तक पहुँचता है और वहां का मौहल खराब होता है especially उनके साथ में जो senior हैं जिनके अंडरकाम करना ही है और उसी time कहते हैं ना कि जब हम एकदम give up करने पर आते हैं last moment तक लगता है बस अब हमसे बरदाश्ट नहीं हो रहा है अब हमें यहां से उटचाना चाहिए तभी भगवान कोई ना कोई रास्ता दिखा देते हैं वही एक समय होता है जहांपर से actually हमारा भाग्य उदय सूर्य उदय आप कह सकते हैं जहांसे वो चीजें खुलने वाली होती हैं और इनके सामने आया love vibration का वीडियो इन्होंने healing कर ली जो भी इनके मन की बाते थी जो भी चीजें थी वो सारी चीजें हो गई और तीन से चार दिन का gap आया इन्होंने love vibration पूरे 21 दिन भी नहीं भेजा है 10, 11, 12 दिन भेजा है और उसके बाद में छोड़ दिया है तीन से चार दिन के बाद में ही senior ने आ करके इन से खुद sorry बोला है और उनके साथ में जो रिष्टा था उनके साथ में जो बाते थी वो clear हो गए अब वो जो matter था जो negative था वो पूरी तरीके से solve हो गया और यह अपनी job भी वहाँ पर continue कर रहे है तो अब हम बात करते हैं क्या उनके अंदर कोई change आया मैं इतने दिन से कर रही हूं कोई change नहीं आया यह तो ऐसे काम ही नहीं कर रहा मुझे तो फिर जाना ही पड़ेगा शायद मेरे पास time नहीं है मैंने एक महीना decide क्या है तीस दिन होने वाले है मुझे तो यहां से भी जाना ही पड़ेगा उनके अंदर तो कोई change नहीं आया तो यह नहीं करता क्योंकि यह continue result ही चेक कर रहे हैं लेकिन इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया इन्होंने यह decide कर लिया कि मैं चली जाओंगी यहां से एक महीने के बाद ठीक है मैं इस चीज़ को करके देखती हूं मुझे इसको ट्राय देना है बस सारे लोग ऐसा करते हैं वो love vibration भेजते हैं एक महीने दो महीने तीन महीने और उसके बाद में वो check भी करते रहते हैं आप सिर्फ 21 बेजें एक महीना भेज़ें दो महीने बेज़ें जब तक आपको मन लगता है आपको असे लगता है नहीं मुझे अच्छा लग रहा है और वह उसके बाद में देखें कि रिजल्ट कितनी जल्दी आपके पास में आजाएगा अपने में लगता है अपने अपने किज़े छेएट यह ताक्क्यों पर ट्रक्त करें थे सारेद्ट यह लूव और ट्डाँ